हाय, मैं डीएन वर्मा, स्वागत है मेरे channel biology by Verma sir में। पिछले वीडियो में हम लोग आवर एनवायरनमेंट चैप्टर का महत्वपूर्ण प्रश्न यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखे थे, जो फाइनल बोर्ड एग्जाम जो आने जा रहा है इसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। इस वीडियो में हम लोग हाउ डू ऑर्गेनिज्म्स Reproduce, जीवधारी कैसे प्रजनन करते हैं, यानी रिप्रोडक्शन चैप्टर जो है इसका हम लोग इंपॉर्टेंट गेस क्वेश्चन देखेंगे। तो चैप्टर चूँकि काफ़ी बड़ा है, इसमें पहले एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ना है, फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ना है, प्लांट का भी पढ़ना है, ह्यूमन का भी पढ़ना है। तो इसमें से कुल मिलाकर 28 क्वेश्चंस लगभग इंपॉर्टेंट निकलते हैं, जिसको मैं तीन ग्रुप में बांट दिया हूँ। पहला ग्रुप है वेरी Very Important Questions, इस पर आपको विशेष ध्यान देना है क्योंकि परीक्षा में जो कमिंग एग्जाम है इसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। इसके बाद कुछ क्वेश्चंस रहेंगे वी आई यानी Very Important, जो थोड़े कम महत्वपूर्ण हैं, और लास्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो सबसे कम महत्वपूर्ण है। तो टोटल 28 क्वेश्चंस जो है गेस हैं इस चैप्टर से, रिप्रोडक्शन से, जिसको तीन ग्रुप में मैं बांट दिया हूं। तो पहला ग्रुप जो हमारा है वो है वीवीआई यानी Very Very Important Questions। इसको विशेष रूप से आप पढ़िएगा, एग्जाम के लिए मोस्ट वीवीआई है मान के चलिए। तो पहला क्वेश्चन है इसमें write differences between asexual and sexual reproduction. Hindi में अलैंगिक जनन एवं लैंगिक जनन में विभेद बताएं, अंतर बताएं। अलैंगिक एवं लैंगिक जनन में अंतर बताएं। Write differences between asexual and sexual reproduction. दूसरा क्वेश्चन है describe binary fission in amoeba, how is it different from that in Leishmania. Amoeba में द्विखंडन कैसे होता है और अमीबा का द्विखंडन लिस्मैनिया में पाए जाने वाले द्विखंडन से, बाइनरी फिजन से किस प्रकार अलग है। तो दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा हम लोग देखते हैं Describe budding in yeast. Budding जानते हैं, यूनिसेलुलर में भी पढ़ना है, मल्टीसेलुलर हाइड्रा में भी पढ़ना है, लेकिन एग्जाम के लिए ईस्ट वाला जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो describe budding in yeast, yeast में मुकुलन की प्रक्रिया का वर्णन करें, ईस्ट में मुकुलन की प्रक्रिया का वर्णन करें। फोर्थ क्वेश्चन हमारा है, डिफाइन करना है कुछ टर्म, ठीक है। तो पहला टर्म जो है वह है यूनिसेक्सुअल फ्लावर, हिंदी में एक लिंगी पुष्प। दूसरा है बाइसेक्सुअल फ्लावर, हिंदी में द्विलिंगी पुष्प। अब दोनों को डिफाइन करके उसका एक दो एग्जाम्पल भी आपको दे देना है। जैसे लिखा हुआ है unisexual flower and give examples. एक लिंगी पुष्प क्या है, उदाहरण दे। द्विलिंगी पुष्प क्या है, उदाहरण दे। तीसरा है स्टामिनेट फ्लावर यानी नर पुष्प। चौथा है पिस्टिलेट फ्लावर यानी मादा पुष्प। पांचवा है पॉलिनेशन यानी परागण। What is pollination, pollination क्या है, परागण क्या है। उसके बाद छठा जो है डिफाइन करना है फर्टिलाइजेशन, निषेचन क्या है। सातवां डिफाइन करना है डबल फर्टिलाइजेशन क्या है, दोहरा निषेचन क्या है। ये और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है, डबल फर्टिलाइजेशन, दोहरा निषेचन, बिल्कुल याद कर लीजिएगा। उसके बाद अगला है जर्मिनेशन, अंकुरन। किसका पढ़ना है, सीड का। तो बीजों में अंकुरन कैसे होता है ये नहीं बताना है, उसको डिफाइन करना है। अंकुरन क्या है, बीज का अंकुरन है क्या, डिफाइन करना है। तो ये हो गया हमारा जो डिफाइन करने वाला क्वेश्चन था, ये unisexual flower, bisexual flower, staminate, pistillate, pollination, fertilization, double fertilization और उसके बाद लास्ट में था जर्मिनेशन। अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है name the human male primary sex organ. Human reproductive system में जो मेल का प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, प्राथमिक जनन अंग है, उसका नाम बताइए और इसका दो कार्य बताइए। And write down its two functions, और इसका दो कार्य बताना है। यानी ह्यूमन के मेल का प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या है, टेस्टिस है। तो बताना है कि ह्यूमन के मेल का प्राइमरी सेक्स ऑर्गन क्या है, टेस्टिस है, और टेस्टिस का दो फंक्शन आपको लिख देना है। अगला क्वेश्चन है कि testis is found outside the abdominal cavity, why.
मेल का जो टेस्टिस है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, ये एब्डोमिनल कैविटी में नहीं रहता, एब्डोमिनल कैविटी से बाहर स्क्रोटल सैक यानी स्क्रोटम में रहता है। क्यों? सारा ऑर्गन जब एब्डोमिनल कैविटी में है तो फिर बाकी पार्ट रिप्रोडक्टिव सिस्टम का अंदर है, तो फिर केवल टेस्टिस जो है वो बाहर स्क्रोटम में क्यों है? कारण बताना है आपको कि नर का जो वृषण है ये स्क्रोटम में पाया जाता है, यानी उदर गुहा से बाहर एक थैली में पाया जाता है, ऐसा क्यों? अगला क्वेश्चन है, name the female primary sex organ. उसी तरह जैसे मेल का था, फीमेल का प्राइमरी सेक्स ऑर्गन यानी प्राथमिक जनन अंग क्या है, उसका नाम बताइए। And write down its two functions, और इसका दो कार्य बताना है। तो मादा का, मनुष्य के केस में मादा का प्राथमिक जनन अंग ओवरी अंडाशय है, यानी क्वेश्चन है कि अंडाशय और उसका दो कार्य आपको बताना है। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन फीमेल का क्या है, ओवरी है, अंडाशय है, इसका दो कार्य लिखें तो दो फंक्शन आपको लिख देना है। तो पहले बता देना है कि क्या नाम है उसका और तब उसका दो कार्य आपको बताना है। अब जान लेते हैं आठवें क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन जो है हमारा है, what is placenta, write down its function. Hindi में अपरा क्या है, इसका कार्य बताएं। प्लासेंटा क्या है, इसका कार्य बताएं। What is placenta, write down its function. Ninth जो क्वेश्चन है हमारा वो है, write down the secondary sexual characters that develop in girls during puberty. यानी लड़कियों में प्यूबर्टी के समय जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं या प्रकट होते हैं उसको लिखना है। तो पांच छह ऐसा कैरेक्टर आपको जो पढ़े होंगे आप वो लिखना है। अगला है, सेम है, गर्ल्स के जगह पर बॉयज हो जाएगा। Write down the secondary sexual characters that develop in boys during puberty. तो लड़कों में प्यूबर्टी के समय जो द्वितीयक लैंगिक लक्षण विकसित होते हैं या प्रकट होते हैं उसको लिखना है। दो क्वेश्चन हो गया, गर्ल्स का, बॉयज का। एक इसी से रिलेटेड क्वेश्चन है जिसमें दोनों का कॉमन कैरेक्टर पूछता है। तो अगला हमारा क्वेश्चन है eleventh, write down the common secondary sexual characters that appear in both boys and girls during puberty. कहता लड़के एवं लड़कियों दोनों में प्यूबर्टी के समय कौन-कौन सा द्वितीयक लैंगिक लक्षण जो है ऐसा प्रकट होता है जो दोनों में कॉमन है। ठीक है, तो गर्ल्स का, बॉयज का और बॉयज एंड गर्ल्स में जो कॉमन है इसका।
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बारहवां है, what are STDs. STDs क्या है? एसटीडीज का फुल फॉर्म तो आप जानते हैं, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस। हिंदी में लैंगिक रूप से संचरित होने वाले रोग क्या है, एसटीडी क्या है। उसके बाद इसी में जोड़कर पूछता है कि write down two such diseases caused by viruses and two diseases caused by bacteria. तो विषाणुओं से होने वाले दो लिंग संचरित रोगों का नाम बताना है और जीवाणुओं से होने वाले दो लिंग संचरित रोगों का नाम आपको बताना है। यानी दो एसटीडी ऐसा बताना है जो वायरस से हो रहा है, दो एसटीडीज का नाम बताना है जो बैक्टीरिया से। अगला क्वेश्चन जो है ये फिगर वाला क्वेश्चन है, यानी कोई एक फिगर जो है इस चैप्टर से रहने का संभावना है। तो फिगर्स में कहता है draw a neat and clean well labelled diagram of, साफ सुथरा और लेबलिंग किया हुआ, नामकरण किया हुआ डायग्राम जो है आप बनाइए, कोई इसमें से रह सकता है। तो एक है बाइसेक्सुअल फ्लावर का, द्विलिंगी पुष्प का फिगर बना देना है और उसमें नामकरण कर देना है, लेबलिंग कर देना है। तो वेल लेबल्ड डायग्राम बना देना है किसका, बाइसेक्सुअल फ्लावर यानी द्विलिंगी पुष्प का। दूसरा है ओव्यूल का, ओवरी के अंदर जो ओव्यूल पाया जाता है इसको बड़ा करके उसका नामकरण जो है फिगर बना दीजिए, उसका नामकरण कर दीजिए। तो ओव्यूल का फिगर बनाइए और लेबलिंग कीजिए। तीसरा है एलएस ऑफ ए कार्पेल, यानी पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव जो है ऑर्गन जो फ्लावर में पाया जाता है जिसको हम लोग कार्पेल कहते हैं, यानी है गाइनोसियम, उसका सिंगल मेंबर क्या कहलाता है, कार्पेल, जो स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी से बना होता है। तो ये पूरा फिगर बना देना है और लेबलिंग कर देना है। तो कैसा फिगर है, एलएस दिखाना है और उसमें दिखा देना होगा कि पॉलन ग्रेन जो, जो ऊपर गिरा है स्टिग्मा पर वो कैसे जर्मिनेट होके अंदर जा रहा है, ओवरी के अंदर ओव्यूल भी दिखा देना है। तो ये एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है फिगर। उसके बाद अगला है ह्यूमन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फिगर, यानी ह्यूमन के फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फिगर जो है बनाइए साफ सुथरा और उसको लेबलिंग करिए, उसका नामकरण कीजिए। तो फिगर में ये चार क्वेश्चन इस चैप्टर से काफ़ी महत्वपूर्ण है, बनाकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। तो अभी तक हम लोग देखें कि 28 क्वेश्चन जो हैं उसमें से 13 क्वेश्चंस जो हैं, 13 क्वेश्चंस जो हैं most VVI, very very important questions हैं जो आप प्रिपेयर कर लीजिएगा आने वाले एग्जाम के लिए। अब हम लोग जान लेते हैं जो थोड़ा कम महत्वपूर्ण है, यानी Very Important Questions के बाद। पहला क्वेश्चन है define variation and write down its importance. यानी विभिन्नता क्या है, इसका महत्व बताएं। वेरिएशन को डिफाइन करना है और इसका इम्पोर्टेंस बताना है। विभिन्नता का परिभाषा लिखना है और इसका महत्व बताना है। अगला क्वेश्चन है what happens when the egg is not fertilized. Female के बॉडी में अगर एग जो है ओवुलेशन के बाद एक फैलोपियन ट्यूब में गया और अगर फर्टिलाइज नहीं हो रहा है तो क्या होता है। तो लिखना है कि यदि अंडाणु का निषेचन नहीं होता है तो क्या होता है। प्रश्न हमारा है कि what happens when the egg is not fertilized. या इसी क्वेश्चन को दूसरे तरह से भी पूछ सकता है, कहेगा कि what is menstruation, what is its cause, मासिक स्राव क्या है और इसका कारण क्या है बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है डिफाइन करना है मीनार्की और मेनोपॉज। मीनार्की क्या है और मेनोपॉज क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट आर आईयूसीडीज और IUDs, how does copper T work. IUCDs या आईयूडीज क्या है, इंट्रा यूटेराइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइसेस क्या है और कॉपर टी कैसे कार्य करता है, किस प्रकार यह कॉन्ट्रासेप्शन में भाग लेता है, यानी निषेचन नहीं होने देता है, प्रेगनेंसी चालू होने नहीं देता है। तो आपको बताना है कि कॉपर टी कैसे कार्य करता है और उसके पहले लिखना होगा कि आईयूसीडीज या IUDs, intra uterine contraceptive devices या इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस क्या है, को बताना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है कि डिस्क्राइब, नहीं इसी में थोड़ा सा पार्ट था कॉपर टी वाले में पढ़ लीजिएगा कि कॉपर टी यूज करते हैं तो उसका साइड इफेक्ट फीमेल के बॉडी में क्या होता है। तो उसी में एक क्वेश्चन छोटा टैग है, what are its side effects. IUCDs का उपयोग अगर फीमेल कर रही है तो उसके बॉडी पर इसका क्या साइड इफेक्ट पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है describe vasectomy with the help of appropriate figure. कहता है जो सर्जिकल मेथड है कॉन्ट्रासेप्शन का, ठीक है, शल्य चिकित्सा वाला जो मेथड है, इसमें मेल का वासेक्टोमी, फीमेल का ट्यूबेक्टोमी। तो वासेक्टोमी जो है से क्वेश्चन है कि वासेक्टोमी को डिस्क्राइब कीजिए, और सिर्फ डिस्क्राइब नहीं करना है, फिगर भी बनाकर दिख समझाना है कि वासेक्टोमी का प्रोसेस कैसे किया जाता है। तो पहले वासेक्टोमी बता देना है क्या है, कैसे होता है, किसमें होता है, और फिगर बना देना है, लेबलिंग भी करना है। फिगर जब भी बनाइए लेबलिंग कीजिए, लेबलिंग मालूम है कि हमेशा राइट हैंड साइड में करना है।
अगला क्वेश्चन हमारा है उसी तरह, describe tubectomy with the help of an appropriate figure. कहता है कि एक उचित जो है फिगर बनाकर फीमेल में जो ट्यूबेक्टोमी का प्रोसेस है, फैलोपियन ट्यूब को काटकर जो सर्जिकल मेथड है कॉन्ट्रासेप्शन का, इसको बताना है। तो मादा में ट्यूबेक्टोमी को का वर्णन करना है और फिगर बनाकर भी बताना है। अब ये हमारा जो है जो छः क्वेश्चन है ये Very Important था। पहले हम लोग देखे थे तेरह क्वेश्चन जो Very Very Important था, छः क्वेश्चन जो है वो Very Important है, और कुछ क्वेश्चन जो है ये भी इम्पॉर्टेंट है, थोड़े कम महत्वपूर्ण है। तो कुछ कम महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को हम लोग देख लेंगे। पहला है what are the causes of variations. जो वेरिएशन विभिन्नता उत्पन्न होता है इसका क्या कारण है, विभिन्नता के कारणों को लिखें। What are the causes of variation. दूसरा है describe regeneration in planaria. Planaria एक फ्लैट वर्म है, तो प्लानेरिया में पुनरुद्भवन की प्रक्रिया का वर्णन करें। Describe regeneration in planaria. Next question हमारा है describe vegetative propagation in Bryophyllum. Bryophyllum में होने वाले वर्धी जनन का वर्णन करें। अगला क्वेश्चन है describe spore formation in Rhizopus, how is it useful for fungi. Rhizopus यानी ब्रेड मोल्ड में स्पोर क्या के निर्माण के द्वारा प्रजनन कैसे होता है, इसका वर्णन करना है, और स्पोर के द्वारा प्रजनन कवकों के लिए कैसे फायदेमंद होता है, इसका कम से कम दो जो है आपको उपयोगिता बताना होगा। अगला यानी पांचवा है sexual reproduction speeds up the process of making variants, explain. यानी लैंगिक जनन जो है विभिन्नता के उत्पन्न होने के दर को बढ़ा देता है, इसको एक्सप्लेन करना है आपको, यानी वर्णन करना है कि किस प्रकार जो है लैंगिक जनन विभिन्नता उत्पन्न होने के दर को बढ़ा देता है। अगला क्वेश्चन है what is condom, how does it help in contraception. Condom क्या है, यह कॉन्ट्रासेप्शन में किस प्रकार सहायक होता है, यानी प्रेगनेंसी नहीं हो इसमें किस प्रकार ये मदद करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what are contraceptive pills, CP या ओरल पिल्स भी कहते हैं। कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स या ओरल पिल्स क्या है, ठीक है। तो ये अगला क्वेश्चन था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है how is the size of a population determined. कोई आबादी है, इसका साइज कैसे निर्धारित होता है? तो पढ़े होइएगा मॉर्टेलिटी रेट, नेटलिटी रेट, तो उसका रेशियो निकाल के बताना है कि किसी आबादी का आकार जो है वो कैसे निर्धारित होता है, कब घटता है कब बढ़ता है। और अगला क्वेश्चन है डिफाइन करना है, कुछ टर्म्स जो है आपको याद कर लेना है, इसको डिफाइन करने के लिए पूछ सकता है। ये ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम से जो है रिलेटेड टर्म्स हैं। पहला है गैमिटोजीनेसिस, युग्मक जनन। पूछेगा गैमिटोजीनेसिस को डिफाइन कीजिए या क्या है, तो आपको इस टर्म को का सारा जितना भी टर्म दिया हुआ है यहाँ छः सात टर्म है, इसका डेफिनेशन याद कर लेना है। तो पहला है गैमिटोजिनेसिस, युग्मक जनन क्या है। दूसरा स्पर्मेटोजिनेसिस, शुक्राणु जनन क्या है। ऊजिनेसिस, अंडाणु जनन क्या है। इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन क्या है। जेस्टेशन या प्रेगनेंसी, तो जेस्टेशन या प्रेगनेंसी क्या है। अगला है ओवुलेशन, अंडोत्सर्ग क्या है। और लास्ट में है पार्चुरेशन, यानी बच्चे के जन्म की प्रक्रिया को पार्चुरेशन कहते हैं। तो पार्चुरेशन क्या है, यानी जन्म की प्रक्रिया क्या है, तो बताना पड़ेगा। तो पार्चुरेशन को हिंदी में अगर आप एग्जाम दे रहे हैं तो सीधे लिखा रहता है कि पार्चुरेशन क्या है बताएं, तो डिफाइन कर देना है कि बच्चे के जन्म की प्रक्रिया को पार्चुरेशन कहते हैं। तो ये सब कुछ टर्म है ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम से रिलेटेड, जिसको आपको याद कर लेना है। तो हम लोग देखें कि very very important question है, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन जो है हम लोग इस चैप्टर में तेरह क्वेश्चन देखें। Very Important Question जो उससे थोड़ा कम महत्वपूर्ण था, छः क्वेश्चन देखें, तो तेरह और छः उन्नीस क्वेश्चन हो गया, नाइनटीन क्वेश्चन हो गए। और नाइन क्वेश्चन जो हैं ये भी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन थोड़े कम महत्वपूर्ण है, कम इम्पॉर्टेंट है, तो नाइनटीन और नाइन कुल मिलाकर ट्वेंटी एट क्वेश्चन हो गया। अगर आप रिप्रोडक्शन चैप्टर में ट्वेंटी एट क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।